हाय दोस्तों, study adda के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज जो है हम english का सेशन शुरू कर रहे हैं vocab से, फन विथ vocab, ठीक है। जैसा कि बहुत सारे कमेंट थे और बहुत सारे लोगों ने हमसे पर्सनली बोला था vocab के लिए और आइटम्स एंड फ्रेज के लिए, ठीक है। तो आपको जैसा भी लगे, अगर इन फ्यूचर इस पार्ट को कंटिन्यू करना है कि नहीं करना है, नीचे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। कोई क्वेश्चन हो इस पार्ट से रिलेटेड तो भी नीचे कमेंट कीजिएगा, कमेंट करके बताइए कि अच्छा लगा या ख़राब, ठीक है। जैसा आप कहेंगे, नहीं तो नहीं कंटिन्यू करेंगे, मैथ के साथ ही कंटिन्यू करेंगे। लेकिन अगर अच्छा लगा तो हम कोशिश करेंगे पर डे या हर दो दिन में एक बार इस सीरीज का एक पार्ट, एक से दो पार्ट लाने की कोशिश करें, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इन फ्यूचर ऐसी वीडियो और इससे और भी अच्छी वीडियो मैथ की, C S S C M T S के लिए, सी जी एल के लिए और भी bank के एग्जाम के लिए हम लाएंगे, तो आपको ऐसी वीडियो मिलती रहेंगी। ये पार्ट वन है, ठीक है। जहां सब्सक्रिप्शन बटन है उसके जस्ट बगल में एक बेल, बेल बनी हुई है, उस पर अगर आप क्लिक कर देते हैं तो इन फ्यूचर जो भी हम वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हम इस सीरीज को आगे कंटिन्यू करें कि नहीं करें, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। देखिए पहला वर्ड क्या है, कोर्प्यूलेंट, ठीक है। हाँ, दूसरी बात ये कहनी थी कि मेरा प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा खराब है, ठीक है, और जो मैं इसमें आपको समझाऊंगा वो उसका तो और खराब प्रोनाउंसिएशन करके समझाऊंगा, ठीक है। तो आपका जो प्रोनाउंसिएशन वो नहीं गड़बड़ाना चाहिए, उसको आप अपने साथ रखिएगा, ठीक है। देखिए वर्ड क्या है, कॉर्पुलेंट, ठीक है। कॉर्पुलेंट मीन्स मोटा या थुलथुल, ठीक है। तो हम इसको याद कैसे करेंगे, कारपेलेट, ठीक है, कॉर्प्यूलेंट, इसको हम क्या की लगाएंगे, कार पर लेटा मोटा, कार पे लेटा मोटा है, ठीक है। देखिए कॉर्प्यूलेंट, यहां से हम कार निकाल लेंगे, कार पे लेटा मोटा है, ठीक है। तो कॉर्प्यूलेंट मीन्स मोटा थुलथुल, ठीक है। इसका synonyms क्या हो जाएगा, ओवरवेट, Bulky, gross and chubby, ठीक है। अब दोस्तों ऐसे तो आपके दिमाग में ये चीज सेट हो गया होगा, लेकिन प्रोनाउंसिएशन गड़बड़ाए ना, याद रखने के लिए अब आप कभी मोटा वर्ड नहीं यूज करेंगे, हरदम क्या यूज करेंगे, कर्पुलेंट, ठीक है। इसका antonyms क्या होगा, टीनी, स्पेयर, ठीक है, और स्लेंडर, स्लेंडर, ठीक है। इस वर्ड का यूज कैसे करेंगे, देखिए, after over eating for months Rani become somewhat corpulent, ठीक है, मतलब कुछ मंथ से बहुत ज्यादा खाने की वजह से ओवर ईटिंग, ठीक है, रानी जो है क्या हो गई, मोटी हो गई, थुलथुल हो गई, ठीक है। तो कॉर्पुलेंट मीन्स कार्पेलेटा मोटा, आप ऐसे याद कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, Sandeep used an editing program to give himself a less corpulent look in the photograph, ठीक है। संदीप जो है एक एडिटिंग प्रोग्राम यूज करता है अपने आप को क्या, लेस कॉर्पुलेंट मतलब हल्का सा मोटा दिखाने के लिए, कम मोटा दिखाने के लिए, ठीक है, फोटोग्राफ, ठीक है। तो कॉर्पुलेंट मीन्स कार्पेलेटा मोटा, कार्पेलेटा मोटा, मोटा थुलथुल, ठीक है। Synonym overweight, bulky, gross, chubby, antonyms tiny, spare, slender, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए एमॉर्फस, ठीक है, एमॉर्फस मीन्स क्या होता है, आकार विहीन, आकार विहीन, ठीक है। इसका आप प्रोनाउंसिएशन जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। एमॉर्फस मीन्स आकार विहीन। की क्या होगा, की देखिए एकदम लेटेस्ट की है अमरफस, अमरफस मतलब जब से मुलायम सिंह यादव और अखिलेश सिंह यादव के बीच में झगड़ा हुआ है तब से अमर फंस गए हैं, ठीक है। मतलब अमर का जो आकार है, जो अमर के अस्तित्व, अस्तित्व विहीन हो गए हैं, ठीक है। तो अमर फंस मीन्स जब से अमर सिंह मुलायम और अखिलेश के झगड़े में फंसे हैं तब से आकार विहीन हो गए हैं, ठीक है। क्या, जब से अमर सिंह मुलायम और अखिलेश के झगड़े में फंसे हैं तब से आकार विहीन हो गए हैं, अमर फंस, ठीक है। इसका synonyms देखते हैं, अनशेप्ड, इरेगुलर, ठीक है, antonyms क्या होगा? डेफिनिट एंड शेप्ड। ठीक है, इसका यूज देखते हैं कैसे करते हैं। The amorphous laws are hard to follow because they are not clearly defined. ठीक है, आकार विहीन लॉ मतलब जिस लॉ का अस्तित्व नहीं होता है, फॉलो करने में बहुत दिक्कत होती है क्योंकि they are not clearly defined. ठीक है, वो क्लियरली डिफाइंड नहीं होते हैं। ठीक है, under the microscope the unknown virus appear to be amorphous. ठीक है, माइक्रोस्कोप के नीचे जो है अननोन वायरस जो अपीयर होता है वो आकार विहीन होता है, जैसे अमीबा। ठीक है, डी टेस्ट, देखिए डी टेस्ट मीन्स घृणा करना, घृणा करना। ठीक है, इसको इसका चेंज करते हैं, कैसे याद रखेंगे? दे टेस्ट, दे टेस्ट मतलब जब आप बचपन में छोटे थे, अब तो आपको नौकरी लेने की जरूरत पड़ गई तो आप टेस्ट से घृणा कर ही नहीं सकते। ठीक है, लेकिन जब बचपन में थे तो आप दे टेस्ट, टेस्ट देने से कितना घृणा करते थे आप सभी लोग। ठीक है, बचपन में टेस्ट देने से बहुत ज्यादा घृणा करते थे, तो उसका क्या हो गया? दे टेस्ट। ठीक है, आप सभी लोग बचपन में टेस्ट देने से घृणा करते थे, इसलिए दे टेस्ट मीन्स घृणा करना। ठीक है, इसका synonym हेट, अबोर। ठीक है, देखिए अबोर, अबोर मीन्स घृणा करना। बहुत सारे लोग भोर में उठने से नफरत करते हैं। ठीक है, तो अभोर, भोर में उठने से नफरत करना मतलब अभोर मीन्स घृणा करना। ठीक है, लोथे। Antonyms admire, like, adore, adorable इसी से बनाया एडोरेबल। ठीक है, यूज देखते हैं। If you really detest your ex boyfriend you will stay away from him. इसका अर्थ तो आप लोग समझ ही गए होंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। कन्वे, ये तो बहुत सिंपल वर्ड है, सबको पता होगा क्या होता है कन्वे मीन्स। देखिए, किसी को कन्वे करना, किसी को तैयार करना कोई काम करने के लिए। ठीक है, अगर हिंदी में कहें तो पहुंचाना। ठीक है, कौन वे, कौन वे आ गया रास्ता, कौन वे से हमें सामान पहुंचाना है। ठीक है, तो इसको बनाएंगे क्या हो जाएगा? कौन वे से हमें सामान पहुंचाना है।
दोस्तों एक बार नीचे एक, एक चीज और कमेंट कीजिएगा कि ये जो लिखना है कि नहीं, या आप बोल दें, बोलने में कम टाइम लगता है तो आपको ज़्यादा अच्छा होगा, या लिख के बताए। जैसे कौन वे से हमें सामान पहुंचाना है, ठीक है, कौन वे, ठीक है। synonyms क्या होगा? कैरी, ट्रांसपोर्ट, ये सब तो आपको पता होगा, ये आपके लिए नया होगा हम, ठीक है। antonyms, डिनाई एंड टेक, ये तो बहुत सिंपल वर्ड आ गया, ठीक है, लेना ही नहीं चाहिए था। आगे देखते हैं, एब्जॉल्व। एब्जॉल्व मीन्स किसी को दोष मुक्त कर देना, ठीक है, दोष मुक्त कर देना, ठीक है। अब इसको हम अलग अलग कर लेते हैं इसको, तो क्या हो जाएगा? अब सॉल्व, अब सॉल्व, ठीक है। एब्जॉल्व मीन्स दोष मुक्त कर देना, अब सॉल्व मतलब अब केस सॉल्व हो गया, इसलिए आप लोगों को दोष मुक्त किया गया है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ? अब केस सॉल्व हो गया इसलिए आप लोगों को दोष मुक्त किया गया है, तो एब्जॉल्व मीन्स दोष मुक्त करना। अब केस सॉल्व हो गया, सॉल्व हो गया, इसलिए आप लोगों को दोष मुक्त किया गया है। तो इसका आप एक फिगर सोचिए, अब केस सॉल्व हो गया इसलिए आप लोगों को दोष मुक्त किया गया है, ठीक है। तो एब्जॉल्व मीन्स दोष मुक्त करना, ठीक है। इसका सिनो, अच्छा यहाँ पे आपको फिगर की जरूरत है कि नहीं, ये भी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। synonyms क्या होगा इसका? Acquit, duty, spring, pardon, exempt, ठीक है। Antonyms blame and D A M N, damn, ठीक है। एक्यूज एंड सेंस्योर, ठीक है। तो एब्जॉल्व मीन्स अब सॉल्व, दोष मुक्त कर देना। अब केस सॉल्व हो गया इसलिए आप लोगों को दोष मुक्त किया गया। इसका यूज देखते हैं। To absolve Swami Om from the crime would be a huge injustice. Swami Om trending कर रहे हैं इस समय बिग बॉस से, तो आप लोग जानते होंगे। तो स्वामी ओम को दोष मुक्त कर देना क्राइम से would be a huge injustice, बहुत बड़ा इनजस्टिस है, ठीक है। मोदिकम, मोडिकम मीन्स क्या होता है? थोड़ा, तो ये तो आप इसी वर्ड से ही समझ सकते हैं, कम। कम मीन्स थोड़ा, हिंदी में हम कहते हैं कम, तो मोडिकम मीन्स थोड़ा, ठीक है। इसको की में चाहें तो आप मोदी कम कर सकते हैं, लेकिन कम ही काफी होगा, ठीक है। कम मीन्स थोड़ा, मतलब मोदी अब थोड़ा कम मेहनत करने लगे हैं, ऐसा तो नहीं है, लेकिन हम अपने याद करने के लिए कुछ भी मान सकते हैं। तो मोदी अब थोड़ा कम मेहनत करने लगे हैं, मोदी कम, ठीक है। इसका synonyms drop, little, ounce, crumb, ठीक है। antonyms क्या होगा? In entirety, ample, total and lot of, ठीक है। इसका यूज कैसे करते हैं? Bimlesh project was boring and did not display a modicum of creativity, ठीक है। बिमलेश का प्रोजेक्ट बहुत ही बोरिंग था और वो एक परसेंट का भी and did not display a modicum of creativity, creativity, ठीक है। क्रिएटिविटी को थोड़ा भी डिस्प्ले नहीं कर रहा था, ठीक है। अगला वर्ड देखते हैं क्या है, मेनियल, ठीक है। मेनियल मीन्स आपका क्या होता है? साधारण, दयनीय, ठीक है। इसको हम क्या पढ़ेंगे? Main oil, main oil, sorry दोस्तों, मेन ऑयल, ठीक है। मेनियल, मेन ऑयल से मतलब क्या है? जो मेन लोग होते हैं ज्यादातर सिंपल तेल यूज करते हैं, जो मिलता है लगा लेते हैं। तो क्या कर सकते हैं? Men are used simple oil, simple oil, ठीक है। तो इसको आप सोच सकते हैं अपने दिमाग में, men are use simple oil, तो मेनियल मीन्स साधारण, दयनीय, ठीक है। synonyms क्या होगा? देखिए नॉइस, ग्रीन। देखिए नॉइस मीन्स ग्रीन काट देते हैं। नॉइस मीन्स क्या होता है? जो कोई काम स्टार्ट करता है, मतलब बिगनर, बिगनर का synonyms भी नॉइस होगा और मेनियल का synonyms भी नॉइस होगा, क्योंकि जो काम स्टार्ट करता है वो भी सिंपल होता है, अभी उस काम में साधारण होता है, ठीक है। तो नॉइस जो है बिगनर का भी synonym होगा, ठीक है। स्लेवी, and abject ठीक है antonyms देखते हैं। एलिवेटेड स्किल्ड नोबेल भी होगा, ठीक है एक्सपीरियंस और एक्साइटिंग ठीक है, इसका यूज़ कैसे करेंगे? Because Bipin never graduate from high school he is only qualified to menial jobs ठीक है ठीक है नेक्स्ट चलते हैं। फोर्टिट्यूड फोर्टिट्यूड मीन्स आपका क्या होता है? साहस। ठीक है, इसका क्या, की क्या हो? फोर्ट को तोड़ने के लिए चाह, साहस, फोर्ट तोड़, देखिए, फोर्ट तोड़ने, ये कर सकते हैं, ठीक है। फोर्ट मीन्स किला किला को तोड़ने के लिए साहस चाहिए, फोर्टिट्यूड, फोर्ट तोड़ने, ठीक है, किला को तोड़ने के लिए साहस चाहिए। देखिए, इसका antonym synonym देखने से पहले कुछ चीज देख लेते हैं जो मे बी इन फ्यूचर आपकी हेल्प कर दे, ठीक है। फोर्ट मीन्स क्या होता है? किला, ठीक है। फोर्टिट्यूड, किला को तोड़ने के लिए साहस चाहिए। किला को हम क्या बोल सकते हैं? सीटेडेल, ठीक है, ठीक। अब फोर्ट में जब हम ई लगा देंगे फोर्टी, ठीक है, तो किला कैसा होता है? मजबूत होता है, strength, S T R E N G T H, ठीक है, स्ट्रेंथ, साहस, ठीक है। और जब इसको एडजेक्टिव बना देंगे, क्या कर देंगे? फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव, ठीक है, तो ये क्या करेगा? उसको प्रोटेक्ट करेगा, किसको? किला को, ठीक है, ठीक है। एडजेक्टिव क्या नाउन से पहले आता है, तो नाउन से पहले किला, किला नाउन है तो नाउन से पहले क्या आएगा? प्रोटेक्ट करना, ठीक है, उसको प्रोटेक्ट करेगा, ठीक है, उस जगह को, किला, उस पर्टिकुलर जगह को क्या करता है? प्रोटेक्ट। अब इसको हम कर देते हैं फोर्टिट्यूड, फोर्टिट्यूड, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो गया? ब्रेवरी या करेज। इसको हम डिटेल में इसका एक वीडियो लेक्चर बना के हम डाल देंगे, ठीक है, अभी आप देख लीजिए, ठीक है, बस इतना ही मीनिंग होता है, ठीक है। तो हम इसका synonym देख लेते हैं जल्दी से। फोर्टिट्यूड का synonyms क्या होगा? देखिए अब जल्दी synonym देख लेते हैं। synonym क्या होगा? बैकबोन, ग्रिट, Pluck, P L U C K, ठीक है। और antonyms स्पिनलेसनेस, ठीक है, कवर्डिस, एपैथी, ठीक है। यूज देखते हैं। The cowardly men had no fortitude and hide behind the young girl, ठीक है। The cowardly men had no fortitude, ठीक है, hide behind the young girl. Frippery, ठीक है, फ्रेपरी मीन्स सजावट या तड़क भड़क भी कह सकते हैं आप इसको, सजावट, तड़क भड़क, ठीक है। इसका की क्या होगा? फ्री परी, क्या होगा कि इसका फ्री परी, ठीक है, मतलब फ्री में परी आ रही थी इसलिए बहुत सजावट की गई थी, ठीक है। फ्री परी, फ्री में परी आ रही थी इसलिए बहुत सजावट की गई थी। synonyms क्या होगा? डेकोरेशन, ऑर्नामेंट, ठीक है, antonyms plainness and simplicity, simplicity. तो थैंक यू दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें और हमें बताएं कि आगे से ये सीरीज, अ, vocab की सीरीज हम चलाएं कि नहीं। आपको कैसा लगा, आपके कमेंट और लाइक हमें ये बताएंगे कि ये इन फ्यूचर ये सीरीज लानी है कि नहीं। तो थैंक यू दोस्तों।